Hello guys, welcome to Arth Academy YouTube channel. 2024 के लेटेस्ट एरर के क्वेश्चंस हम लोग कर रहे थे और अपनी इस क्लास में उसी सीरीज़ के आगे हम लोगों ने सिलेक्शन पोस्ट के क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए थे। आज हम लोग अपने जो क्वेश्चंस करने वाले हैं वो सीपीओ 2024 के क्वेश्चंस 2024 के एरर के सीपीओ के क्वेश्चन हम लोग इसमें डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें हमारा पहला क्वेश्चन है, देखिए, I am understanding you like her because she has a generous nature. आपको याद होगा कि हम लोगों ने, आपने क्लास पढ़ी होगी मेरी, नॉन कॉन्टिन्यूअस वर्ब की क्लास है, और नॉन कॉन्टिन्यूअस वर्ब की क्लास में मैंने आपको बताया था कुछ वर्ब ऐसी होती हैं जो इमोशन या फिर परसेप्शन, पजेशन या थिंकिंग, ऐसे verb of perception, verb of emotion, इस तरीके की वर्ब होती हैं जो नॉन कॉन्टिन्यूअस वर्ब होती हैं। जब इन्हें एज ए स्टेट दिखाते हैं तब ये आईएनजी नहीं लेती हैं इनके अपने साथ, और लेकिन जब इनका मीनिंग बदल जाता है तब इनके साथ आईएनजी का यूज़ किया जाता है। अगर आपको इस नॉन कॉन्टिन्यूअस वर्ब को डिटेल में पढ़ना है तो नॉन कॉन्टिन्यूअस वर्ब करके प्लेलिस्ट में चले जाइए। नॉन कॉन्टिन्यूअस वर्ब करके मैंने बहुत सारी उसमें वर्ब्स पढ़ाई हैं, उसको जाके देखिएगा। तो ये वही उसी वीडियो का रेफरेंस लेके मैं आपको ये बता रही हूँ कि भैया ये जो वर्ब की आईएनजी फॉर्म लिखी है अंडरस्टैंडिंग में, ये अंडरस्टैंडिंग वर्ब ऑफ थिंकिंग है और वर्ब ऑफ थिंकिंग के साथ वर्ब की आईएनजी फॉर्म नहीं लगानी चाहिए। ये स्टेट है ना कि कोई एक्शन। क्योंकि ये स्टेट है, एक्शन नहीं है, तो आप आईएनजी मत लगाइए, लिखिए I understand. देखिए, और इस तरीके से पहला क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो गया, I understand. Next question देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, when he resigned the company offered him a huge sum of money but he refused to agree to it. देखने में सही लग रहा है, लेकिन देखिएगा जरा यहाँ पर लिखा है he refused to agree to it. Refuse मतलब ही होता है कि एग्री ना होना, तो ऐसा नहीं लग रहा है जैसे यहाँ पर ये जो टू एग्री टू it लिखा है वो सुपरफ्लुअस है, तो क्यों ही लिखना, आप केवल ही रिफ्यूज लिख दें तो भी तो मीनिंग कन्वे हो जाएगा। तो ये जो एक्स्ट्रा वर्ड्स हैं इनका यूज करने से बचिए, हटा दीजिए इसे, और स्टेटमेंट सही हो गया और एरर थर्ड पार्ट में देखी जाएगी। और इस तरीके से ये क्वेश्चन भी सेकंड नंबर हो गया। देखिए सीपीओ के 2024 के लेटेस्ट क्वेश्चन हैं ये एरर के, और कितने ही आसान है। नेक्स्ट देखेंगे भैया सीपीओ का next question, can you go visit a Statue of Liberty on our trip to the United State. मैंने आपको पहले भी बोला था कि 23, 22 और 24 के क्वेश्चंस में जो ईयर चल रहा है इसमें आर्टिकल के बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं। फिर से ये क्वेश्चन ये बता रहा है कि ये जो क्वेश्चन है इसमें आर्टिकल का क्वेश्चन है। देखिएगा पहले तो यूनाइटेड स्टेट, तो आपको पता होगा कि ऐसी कंट्रीज जो प्लूरल में लिखी जाती हैं जैसे मालदीव्स, उनके पहले आर्टिकल दा लगता है। ऐसी कंट्रीज जिनमें स्टेट, किंगडम या रिपब्लिक जैसे वर्ड लिखे होते हैं उसमें दा लगता है। अब जैसे यूनाइटेड स्टेट में स्टेट वर्ड आया है तो आप इसके पहले दा लगाइए, लेकिन इंडिया ना ही प्लूरल में होता है ना ही उसके पहले स्टेट, रिपब्लिक या इस तरीके के वर्ड लगते हैं तो उसके पहले दा नहीं लगता है। लेकिन ये देखिए, can we go visit Statue of Liberty, क्या ये स्पेसिफिक मोनूमेंट है? और अगर ये स्पेसिफिक मोनूमेंट है तो क्या हमें इसके पहले आर्टिकल ए नहीं दा नहीं लगाना चाहिए था? क्योंकि ये स्पेसिफिक मोनूमेंट है इसके पहले आर्टिकल ए नहीं आर्टिकल दा का यूज करेंगे। तो जो एरर पार्ट हो जाएगा वो हो जाएगा डी। यहाँ पर ए आर्टिकल की जगह आपको the article put करना होगा। नेक्स्ट देखेंगे भैया, इसी में नेक्स्ट क्वेश्चन है we are grateful for a book they gave us. फिर से आर्टिकल का क्वेश्चन देखिएगा क्या है इसमें error. We were grateful, grateful की स्पेलिंग बिल्कुल सही लिखी है। फॉर अ बुक कह रहा है हम उस बुक के लिए जो आपने हमें दी थी उस बुक के लिए बहुत ही thank you कर रहे हैं आपको। क्या ये बुक स्पेसिफिक की गई है? मतलब क्या इस बुक के बारे में इंफॉर्मेशन है? लिखा है they gave us, जो उन्होंने हमें दी थी, इसको स्पेसिफिक किया जा रहा है भैया। अगर स्पेसिफिक किया जा रहा है तो आप इस बुक को स्पेसिफिक की वजह से आर्टिकल ए नहीं आर्टिकल दा का यूज करिए और हमारा ये सेंटेंस बिल्कुल सही हो गया, the book gave us हो जाएगा। देखिएगा, we were driving home when suddenly a deer runs across the road. इस स्टेटमेंट को देखिएगा, लिखा we were driving home suddenly we were, क्या ये ऐसा नहीं लग रहा है जैसा हो चुका एक्शन है? मतलब एक ऐसा एक्शन है जो पास्ट में हुआ है। अगर ये एक्शन पास्ट में हुआ है तो आपने डियर के अकॉर्डिंग, सॉरी, आपने डियर के अकॉर्डिंग यहाँ पर प्रेजेंट इंडेफिनिट कैसे लगाया? अगर ये पास्ट का क्वेश्चन था तो आपने प्रेजेंट इंडेफिनिट क्यों लगाया? आपको पास्ट इंडेफिनिट लगाना चाहिए था। तो पास्ट इंडेफिनिट में रन रैन रन होता है, तो यहाँ पर सब्जेक्ट के साथ पास्ट इंडेफिनिट we to लगेगा, तो रन्स नहीं रैन लगा दीजिए, क्योंकि ये इवेंट पास्ट का बन रहा है और हमारा स्टेटमेंट सही हो गया। कितना आसान क्वेश्चन था, बहुत ही ईजी। चलिए इसी में आगे देखेंगे question number six. His energetic attitude showed that he had he had soundly slept the previous night. ये क्वेश्चन अभी हम लोगों ने सब्जेक्ट वर्ब, सॉरी, हम लोगों ने अभी सिलेक्शन पोस्ट के जब क्वेश्चन किए थे तो मैंने आपको एडवर्ब ऑफ फ्रिक्वेंसी बताई थी। मैंने आपको बताया था कि बहुत सारी एडवर्ब्स होती हैं, adverb of manner, adverb of frequency, adverb of degree, adverb of time, बहुत सारी एडवर्ब बताई थी और सबका अपना अपना प्लेस होता है। हम लोगों ने सिलेक्शन पोस्ट के क्वेश्चंस में एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी की पोजीशन देखी थी और आज हमारे पास जो क्वेश्चन है वो adverb of frequency, adverb of manner का है। चलिए देखिएगा, फिर से देखते हैं भैया, बहुत सारे एडवर्ब होते हैं, adverb of manner, adverb of frequency, adverb of time, adverb of place etcetera. बहुत सारे एडवर्ब हैं। जो प्रीवियस क्लास हम लोगों की थी, आपको प्लेलिस्ट में जाके उसका लिंक मिल जाएगा, प्लेलिस्ट में जाके आपको वीडियो मिल जाएगी। सिलेक्शन पोस्ट के पेपर में हम लोगों ने एडवर्ब ऑफ फ्रिक्वेंसी का प्लेस देखा था कि एडवर्ब ऑफ फ्रिक्वेंसी दो तरीके की होती हैं, definite frequency, indefinite frequency. Definite frequency को कहाँ पुट करते हैं, इनडेफिनेट फ्रिक्वेंसी को कहाँ पुट करते हैं। और आज जो हमारा क्वेश्चन है वो एडवर्ब ऑफ मैनर का है। पहचानते कैसे हैं कि ये एडवर्ब ऑफ मैनर है? चलो वापस आइए, देखते देखिएगा। एडवर्ब ऑफ मैनर, अगर आपको एडवर्ब ऑफ मैनर को पहचानना है तो एडवर्ब ऑफ मैनर को पहचानने के लिए याद रखिए जो वो वर्ड लिखा होगा वो हाउ का रिप्लाई होगा। अगर आपको वो हाउ का रिप्लाई दे रहा है तो वो एडवर्ब ऑफ मैनर की तरह काम करेगा। देखिएगा, his energetic attitude showed that he had soundly slept the previous night. उसका एनर्जेटिक एटीट्यूड ये शो करता है कि वो बहुत अच्छे से सोया प्रीवियस नाइट। कैसे सोया? अच्छे से सोया। हाउ का रिप्लाई है, एडवर्ब है, तो ये एडवर्ब ऑफ मैनर की तरह काम करेगा। अब तो ये तो पता चल गया कि ये एडवर्ब ऑफ मैनर है, हाउ का रिप्लाई है। अगर ये भी पता चल जाए कि इसको प्लेस कहाँ करेंगे तो हमारी प्रॉब्लम सारी सॉल्व हो जाएगी। देखिएगा, एडवर्ब ऑफ मैनर, वैसे तो हम लोग जानते हैं कि अगर कोई एडवर्ब है तो ये किन किन चीज़ों को डिस्क्राइब, सॉरी, अगर ये कोई चीज़ एडवर्ब है, कोई वर्ड, तो वो किन किन वर्ड्स को डिस्क्राइब कर सकता है? वो वर्ब को डिस्क्राइब कर सकता है, वो एडजेक्टिव को डिस्क्राइब कर सकता है, और वो किसी अनदर एडवर्ब, मतलब अपने आप को छोड़कर अनदर एडवर्ब को डिस्क्राइब करने का काम करता है। हम हम ये भी देख लेते हैं कि हमारे क्वेश्चन में जो एडवर्ब लिखा था हाउ का रिप्लाई, वो किस किसको डिस्क्राइब कर रहा है, ये भी एक बार ही देख लेते हैं। ये एडवर्ब वर्ब को डिस्क्राइब कर रहा है, स्लीप को डिस्क्राइब कर रहा है। He had soundly slept, कैसे सोया? साउंडली सोया, तो वर्ब को डिस्क्राइब कर रहा है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। हमने ये पढ़ लिया कि जो हमारा लिखा हुआ वर्ड था वो एडवर्ब था, एडवर्ब ऑफ मैनर। और एडवर्ब ऑफ मैनर किस पॉइंट को डिस्क्राइब कर रहा है ये भी हम लोग ने देख लिया कि भैया वो तो वर्ब को डिस्क्राइब कर रहा है। तो देखिएगा, अगर हमारे एडवर्ब ऑफ मैनर वर्ब को डिस्क्राइब कर रहे हो, अगर एडवर्ब ऑफ मैनर वर्ब को डिस्क्राइब कर रहे हैं तो दो तरीके के स्टेटमेंट्स बन के आते हैं। If verb is intransitive और दूसरा बन के आता है if verb is transitive. Transitive intransitive समझते हैं भैया? इंट्रांसिटिव मतलब वो वर्ब्स जिनके बाद ऑब्जेक्ट नहीं आया है, और ट्रांसिटिव वो वर्ब्स जिनके बाद ऑब्जेक्ट आया है। दो तरीके की वर्ब्स यहाँ पर हम लोग प्लेस कर रहे हैं, देख रहे हैं। वर्ब इंट्रांसिटिव वर्ब जिनके बाद ऑब्जेक्ट ना आया हो उसमें एडवर्ब ऑफ मैनर कैसे लगाते हैं, और अगर हमारी वर्ब ट्रांसिटिव है मतलब अगर उसके बाद ऑब्जेक्ट आया है तो उसको कैसे प्लेस करेंगे। देखिएगा, अगर आपकी वर्ब इंट्रांसिटिव है और एडवर्ब ऑफ मैनर वर्ब को डिस्क्राइब कर रहा है, ऐसी कंडीशन में आप सब्जेक्ट और वर्ब जो भी इंट्रांसिटिव वर्ब है वो, और इंट्रांसिटिव वर्ब के बाद एडवर्ब ऑफ मैनर को प्लेस किया जाएगा। इंट्रांसिटिव के बाद हाउ के रिप्लाई एडवर्ब ऑफ मैनर को प्लेस किया जाएगा। But if verb is transitive तो ऐसी कंडीशन में ट्रांसिटिव वर्ब के बाद आएगा ऑब्जेक्ट और आपको इस ऑब्जेक्ट के बाद एडवर्ब ऑफ मैनर को प्लेस करना होगा। फिर से देखिएगा एक बारी। सबसे पहले हमने देखा कि यहाँ पर ये जो साउंडली है वो हाउ का रिप्लाई है, और अभी मैंने आपको बताया ये जो हाउ के रिप्लाई है एडवर्ब ऑफ मैनर कहलाते हैं। इस तरीके से आप बहुत सारे एडवर्ब पता कर सकते हैं कि व्हेन का रिप्लाई है तो एडवर्ब ऑफ टाइम बन जाएगा, वाई का रिप्लाई है एडवर्ब ऑफ रीजन बना सकते हैं, और प्लेस है वेयर का रिप्लाई है एडवर्ब ऑफ प्लेस बना सकते हैं। इस तरीके से आप बहुत सारे एडवर्ब पहचान सकते हैं। क्योंकि हाउ का रिप्लाई है इसलिए इसे एडवर्ब ऑफ मैनर के नाम से जाना जा रहा है। और ये एडवर्ब ऑफ मैनर या कोई भी एडवर्ब इन तीन चीजों को डिस्क्राइब करती है, या तो वो वर्ब को डिस्क्राइब कर रही होगी, या तो एडजेक्टिव को डिस्क्राइब कर रही होगी, या फिर वो किसी अनदर एडवर्ब मतलब दूसरे एडवर्ब को डिस्क्राइब कर रही होगी। तो हमने अपने स्टेटमेंट में देखा कि हमारा एडवर्ब किसको डिस्क्राइब कर रहा है, तो हमको पता चला भैया जो हमारा एडवर्ब है ये स्लीप को डिस्क्राइब कर रहा है कि that he soundly slept the previous night. Previous night मतलब पिछली रात वो अच्छे से सोया, तो सोने को डिस्क्राइब कर रहा है। कैसे सोया, अच्छे से सोया, तो स्लीप को डिस्क्राइब कर रहा है, मतलब वर्ब को डिस्क्राइब कर रहा है। और अगर हमारा एडवर्ब वर्ब को डिस्क्राइब कर रहा है तो उसको रखने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। कैसे? अगर हमारा एडवर्ब वर्ब को डिस्क्राइब कर रहा है तो उसे दो तरीके से पुट किया जा सकता है। वर्ब ट्रांसिटिव है तो पुट करने का तरीका अलग होगा, और वर्ब अगर इंट्रांसिटिव है तो उसे प्लेस करने का प्रॉपर मेथड कुछ अलग होगा। क्या है वो? अगर हमारी वर्ब इंट्रांसिटिव है, इंट्रांसिटिव मतलब ऐसी वर्ब जिनके पास ऑब्जेक्ट ना हो, ऐसी कंडीशन में डायरेक्ट इंट्रांसिटिव वर्ब के बाद आप एडवर्ब ऑफ मैनर को पुट कर दीजिए। इंट्रांसिटिव वर्ब के बाद आप एडवर्ब ऑफ मैनर को पुट कर दीजिए। लेकिन अगर वर्ब ट्रांसिटिव है तो ट्रांसिटिव वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट के बाद एडवर्ब ऑफ मैनर को पुट करिए, क्योंकि ट्रांसिटिव वर्ब वो वर्ब्स होती हैं जिनके पास ऑब्जेक्ट होता है। अब हम अपने क्वेश्चन में पता करते हैं कि हमारे पास वर्ब कैसी है।
यहाँ तक हम लोग पता कर चुके थे कि हमारा एडवर्ब ऑफ मैनर वर्ब को डिस्क्राइब कर रहा है। बस ये पता कर लीजिए कि आपकी वर्ब ट्रांजिटिव है कि इंट्रांजिटिव। इंट्रांजिटिव मतलब ऑब्जेक्ट नहीं होगा और ट्रांजिटिव मतलब ऑब्जेक्ट होगा। आप चेक करिए कि क्या स्लीप के बाद जो प्रीवियस नाइट लिखा हुआ है क्या ये ऑब्जेक्ट है? नहीं, क्योंकि ऑब्जेक्ट बनने के लिए या तो व्हाट या तो हुम के रिप्लाई चाहिए होते हैं, आपने पढ़ा होगा अपने बेसिक्स में। अब क्योंकि ये तो स्लीप द प्रीवियस नाइट, वो कह रहा है पिछली रात सोया, व्हाट और हुम का रिप्लाई तो नहीं दिख रहा है, इसका मतलब ये ऑब्जेक्ट नहीं है। अगर ऑब्जेक्ट नहीं है तो स्लीप इंट्रांजिटिव वर्ब होगी। और फिर से अगर ये इंट्रांजिटिव वर्ब है तो हम लोग पीछे पढ़ के आए थे कि भैया इंट्रांजिटिव के बाद एडवर्ब ऑफ मैनर को प्लेस किया जाता है, तो उठा लीजिए अपना एडवर्ब ऑफ मैनर स्टेटमेंट से और उसे स्लेप्ट के बाद पुट कर दीजिए, तो हो जाएगा he had slept soundly the previous night, और एरर लगेगी आपके डी पार्ट में और हमारा स्टेटमेंट बिल्कुल सही हो जाएगा। साउंड को उठाइए, साउंडली को, और स्लीप के बाद पुट कर दीजिए, स्लेप्ट के बाद पुट कर दीजिए। तो आज हम लोगों ने एडवर्ब ऑफ फ्रिक्वेंसी पीछे, पीछे वाले चैप्टर्स में जो सिलेक्शन पोस्ट के क्वेश्चन थे उसमें देखा था। आज हम लोगों ने एडवर्ब ऑफ मैनर के प्लेसेस देखे कि इसको कहाँ पुट करते हैं। तो एक बारी पॉज करके रिवाइज कर लीजिए, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। मे बी आपने रिवाइज कर लिया होगा। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, देखिएगा। One must do his और हर ड्यूटी प्रॉपरली। समझ में आ रहा होगा आपको यहाँ पर क्या हो रहा है। आपने ये क्वेश्चन पढ़ा होगा प्रोनाउन में। अगर सब्जेक्ट वन है, वन इंडेफिनिट प्रोनाउन का सब्जेक्ट है, तो यहाँ पर वन वाले सारे प्रोनाउन आएँगे, हिज और ही वाले, ही और शी वाले तो नहीं आएँगे। और यहाँ पर लिखा है ड्यूटी मतलब नाउन, तो नाउन के पहले हम लोग यहाँ पर लगाएँगे पजेसिव एडजेक्टिव। प्रोनाउन में आपने पढ़ा होगा भैया पजेसिव एडजेक्टिव। तो वन का पजेसिव एडजेक्टिव क्या हो जाएगा? वन का पजेसिव एडजेक्टिव हो जाएगा वंस, वंस ड्यूटी। और अगर उसके अकॉर्डिंग आप क्वेश्चन देखें, ऑप्शन देखें, तो एक ये और एक ये, लेकिन फर्स्ट ऑप्शन में ड्यूटी देखिए और थर्ड ऑप्शन में ड्यूटी देखिए। Option number third is correct, option number third बिल्कुल सही है। आंसर टिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे। इसी में, इसी में हम लोग आगे क्वेश्चन देखते हैं, question number nine, I will be arrange all the necessary material for the programme. देखते हैं भैया स्टेटमेंट में, जैसे कि हम लोग देख रहे हैं इस स्टेटमेंट में हाँ, इस स्टेटमेंट में आपने करेक्ट ऑप्शन को चूज करना है। यहाँ पर आप देखिए कौन सा टेंस लिखा है भैया, ये will be लगा है। Will be के साथ अगर आप पैसिव बना रहे हैं तो अरेंज्ड कर दीजिए, अगर आप एक्टिव बना रहे हैं तो आप आईएनजी लगाइए, फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस। लेकिन ये कौन सा टेंस लगा है, गड़बड़ हो गया ना। विल और बी दोनों हेल्पिंग वर्ब है, अरेंज है मेन वर्ब, इसको सही करते हैं। हमने ऑप्शंस देखे कि ऑप्शंस क्या हो सकते हैं। पहला, अगर आप फर्स्ट ऑप्शन लगाना चाहते हैं तो is am are was were के साथ या तो आईएनजी लगाइए, एक्टिव बनाइए, या तो वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा के इसको पैसिव बनाइए। दोनों ही नहीं लग रहे हैं, इसका मतलब ये तो रॉन्ग हो गया। Question number, option number second में वुड जो कि एक मॉडल है, मॉडल के बाद तो we one आता है, अरेंजिंग कैसे लगा दिया, option number B is wrong. इसके साथ आई कैसे लग गया भैया, I am होना चाहिए ना, ये भी गलत। फोर्थ देखिएगा, I will be arranging, यही सही लिखा है, फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस टेंस लग रहा है, सेंटेंस को एक्टिव में बनाया गया है, सब कुछ सही है और डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सही है, समझ में आया। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन, लिखा है Mrs Gomti was that tired and weak that she could scarcely walk. कह रहा वो इतनी टायर्ड थी और वीक थी कि वो वॉक नहीं कर पा रही थी। अब देखिए इसमें क्या एरर है, देख लिया होगा मे बी आपने, आपको आ गया होगा भैया। टायर्ड और वीक एडजेक्टिव्स हैं और एडजेक्टिव के बाद दैट लगा है, ये वाला दैट यहाँ पर क्या कर रहा है, क्यों ना हम इसको सो that का कॉम्बिनेशन बना दें कि Miss Gomti was so tired and weak, वो इतनी टायर्ड और वीक थी कि वो वॉक नहीं कर पा रही थी, ना के बराबर वॉक कर पा रही थी। तो यहाँ पर सो that का कॉम्बिनेशन बन जाएगा। सो, सो के बाद एडजेक्टिव, एडजेक्टिव के बाद कंजक्शन that लगाए और हमारा स्टेटमेंट सही हो गया। कितना आसान है, बहुत ही आसान। और देखिए कोई टफ नहीं है ये क्वेश्चन। और देखिएगा अब ये जो टेन नंबर है, अच्छा क्वेश्चन है, देखिएगा। It is a cheap, reasonably restaurant in this part of the town where you can eat delicious food. देखिए भैया इसमें क्या एरर है। इस क्वेश्चन में अगर आप इसे देखें तो स्टार्टिंग से देखते हैं, it, it के साथ वर्ब सिंगुलर है, ये बिल्कुल सही है। यहां पर लिखा है आर्टिकल, रेस्टोरेंट नाउन, रीजनेबली क्या है, रीजनेबल एडजेक्टिव होता है, एडजेक्टिव में एल वाई लग के इन्होंने रीजनेबली बना लिया, तो ये तो एडवर्ब है ना। और चीप क्या है, चीप एडजेक्टिव होता है भैया, cheap things, cheap bag, bag noun, cheap adjective हो गया, ठीक। ये तो सीक्वेंस कोई सही नहीं है। देखिए या तो आप तो या तो ऐसे लिखिए एडवर्ब, एडजेक्टिव और नाउन, तो या तो ये कॉम्बिनेशन बनाइए एडवर्ब, एडजेक्टिव और नाउन, या फिर आप ऐसे बना दीजिए नाउन, एडजेक्टिव और एडवर्ब। ये कौन सा कॉम्बिनेशन है जिसमें एडवर्ब बीच में आ गया, किसको डिस्क्राइब कर रहा है, कौन समझ ही नहीं आ रहा है। तो एक तरीका है भैया, या तो आप इस एडवर्ब को एडजेक्टिव में बदल दो। कैसे? एल वाई हटा दो नाउन में, जैसे कि आपको पता होगा अगर आप नाउन में एल वाई लगाते हो तो एडजेक्टिव बनता है ना, और एडजेक्टिव में एल वाई लगाते हो तो एडवर्ब बन जाता है। हमारा ये जो रीजनेबली लिखा हुआ है वो एडवर्ब है, अगर हम एल वाई हटा देंगे तो रीजनेबल एडजेक्टिव बन जाएगा, और ये भी एडजेक्टिव, ये भी एडजेक्टिव, और ये रेस्टोरेंट को डिस्क्राइब कर लेगा, और ये एट्रीब्यूटिवली एडजेक्टिव्स की तरह काम करेगा, स्टेटमेंट सही हो जाएगा। या तो आप एल वाई हटा दो और चीप और रीजनेबल दोनों ही एडजेक्टिव हो जाएंगे, रेस्टोरेंट नाउन को डिस्क्राइब करने लगेंगे। या तो ऐसे कर लो। एक और तरीका है, क्यों ना हम ये लगा दें, रीजनेबली जो कि एडवर्ब था, चीप जो कि एडजेक्टिव था, आप इनकी पोजीशन बदल दे तो, मतलब रीजनेबली को यहाँ से हटाइए और चीप के पहले पुट कर दीजिए। It is reason, it is a reasonably cheap restaurant, तो भी तो सही हो जाएगा। या तो आप एडवर्ब को एडजेक्टिव में बदल दो तो भी सही, या फिर आप एडवर्ब का प्लेस चेंज कर दो, प्लेस चेंज कर दो तो भी सही हो जाएगा। अब आपने सीपीओ का 2024 के 10 क्वेश्चंस देखे, इसमें आपने देखा कि जो क्वेश्चंस थे, आपने देखा कि इसमें आर्टिकल के क्वेश्चन 2 या 3 मिले आपको, एडवर्ब के आपने 2-3 क्वेश्चन देखे, ये भी एडवर्ब का ही क्वेश्चन था। तो जो लेटेस्ट क्वेश्चन आ रहा है, जब भी आप एग्जाम देने जाएं तो मतलब ये देख के आ जाए कि कौन सा चैप्टर ज़्यादा पूछा जा रहा है। पढ़ना तो सभी पढ़ेगा, सब नहीं पढ़ेंगे तो काम ही नहीं चलेगा, लेकिन फिर भी जो क्वेश्चन जिस चैप्टर से ज़्यादा पूछे जा रहे हैं उन पर ज़्यादा फोकस कर सकते हैं कि इनको फिर से रिवाइज कर लिया। तो इस तरीके से हम लोगों ने आज सीपीओ के 10 क्वेश्चन के, इसी को सीपीओ के ही जो बचे हुए क्वेश्चन है हम लोग अपनी नेक्स्ट क्लास, कल की क्लास में करेंगे। तब तक के लिए थैंक यू।